विदेश मंत्री एस जैशंकर ने दिल्ली के मुख्य मंत्री आर्विन केजडिवाल के व्यान पर कड़ी आपत्ती जताई और कहा कि विदेश की आवाज नहीं है विदेश मंत्री ने COVID-19 में सिंगापूर के और से भारत को दिये गए सहयोग और दोनों देशों के बीच दुए पक्षिय संबंदों की सराहना की है आपको बता दें कि केजडिवाल के ट्वीट पर सिंगापूर सरकार ने इसको लेकर कड़ी आपत्ती दर्ज कराई है केजडिवाल के ट्वीट के जवाब में सिंगापूर दूतावास ने एक ट्वीट पर कहा कि इस दावे में कोई सच्चाई नहीं कि सिंगापूर में नया COVID-19 पाया गया है विदेश मंतराले के प्रवक्ता और इंदम बगाची ने ट्वीट करके बताया कि सिंगापूर वैरियंट वाली केजडिवाल के ट्वीट पर कड़ी आपत्ती दर्ज कराते हुए सिंगापूर सरकार ने आज हमारे उच्चायुक्त को तलब किया था इसे के साथ उच्चायुक्त ने यसपस्ट किया कि दिल्ली के सीम के पास कोरोना मामले या सिविल एवियेशन पॉलिसी पर कुछ भी बोलने का अधिकार नहीं है विदेश मंत्री ने वुद्वार को बताया कि कोविट नाइटीन के खिलाफ जंग में भारत और सिंगापूर एक दूसरे के मजबूत सहयोगी और साज़दार है हलाकि इस बीच कुछ गयर जिम्यदान लोगों के बियान होते हैं जिन्हें यह समझना चाहिए कि हमारी लंबी साज़दारी को नुक्सान पहुँच सकता है इसलिए इस पस्ट कर दूँ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री भारत की आवाज नहीं है आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केज़वाल ने केंदर सरकार से कहा था कि सिंगापूर के साथ हवाई सेवाय ततकाल प्रभाव से रद की जानी चाहिए क्योंकि सिंगापूर में आया घातक कोरोना वाइरस करनाया रूप बच्चों के लिए बेहत खतरनाक है जो भारत में महामारी की तीसरी लहर के रूप में आ सकता है हमारी आज की सिपोर्ट में बस इतना ही मैं शुपता चोहन पंजाब की स्री दिल्ली जो पंजाब के लिए में आ सकता है